अस्सलाम वालेकुम my YouTube family and friend. आप लोग कैसे हैं? उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। आज जुमा का दिन है, मैं सुबह ही सुबह सब कामों से फ़ारिग हो गई और मैंने अभी कोई भी रेसिपी नहीं सुबह की शेयर की क्योंकि आज बहुत सारे काम थे। अभी शादी का वक्त बिल्कुल करीब आ रहा है, मेरे पास दुपट्टे हैं तो उस पर लेस वेस लगानी है, तो मैंने सोचा आज जल्दी से नहा धोकर फ़ारिग होके मैं बैठ जाऊँ अपना काम करने। मैं चाय बना कर ले आई। अब मौसम भी हो गया चाय पीने का, तो मुझे दिल हो रहा था कि मैं चाय अपने लिए बना लूँ, तो मैं चाय बना कर ले आई, रूम में बैठ गई, चाय भी पी लूँ और क्या क्या करना है अपना मैं वो सोचने लगी। फिर मैंने अपना दुपट्टा निकाल लिया। ये मेरे देखिए निकाह का दुपट्टा है, इसकी लेस बहुत हैवी थी, इतनी हैवी थी कि दुपट्टा मुझसे संभलता ही नहीं था। तो मैंने सोचा मैं इसकी लेस दूसरी लगा देती हूँ। तो मैं मैं मार्केट गई तो मुझे यही लेस पसंद आई, हल्की सी थी तो ये मैं लाई। तो मैंने सोचा मैं खुद ही लगा लूँ, इतनी तो सिलाई मुझे आती है कि मैं इसको लगा सकती हूँ। ऐसे तो हाथ से भी लगा देती, अब भी मेरी हाथ से लगा देती हैं, लेकिन अभी तो मुझे लगाना था तो मैंने मशीन से ही लगाया। पाँच से दस मिनट में लेस लग गई और देखिए कितनी सफाई से लेस लगी। मैंने सिलाई को काफ़ी बड़ा कर लिया था ताकि खूब अच्छे से लेस लग जाए। लेस लग गई, मैंने फोल्ड करके दुपट्टे को साइड में रखा और फिर मैंने अपनी कुर्ती को लिया जिसकी लेंथ काफ़ी लंबी थी। मैंने सोचा कुर्ती को मैं कट कर लूँ और उस बचे हुए कपड़े से मैं आपको स्क्रंची बनाकर बताऊँ, जो कि मार्केट में मिलती है और काफ़ी महंगी मिलती है। और आजकल तो देखिए एकदम फैशन हो गया, जिसको देखो वो स्क्रंची ही ले रहा है। तो मैंने कहा मैं अपने लिए ख़ुद बना लेती हूँ अपनी फ़्रॉक की मैचिंग की। तो मैंने फ़्रॉक को बेड पर अच्छे से फैला के उसको अपने जंपर से उसके लेंथ को मैंने नाप लिया और उसकी फटाफट कटिंग शुरू कर दी। कटिंग करके मशीन पर बैठ गई लेके मैचिंग धागा लगाकर कि जल्दी से मैं अपनी फ़्रॉक के नीचे का सिल दूँ। देखिए फटाफट मैंने बकिया कर लिया। सिलाई करना मुझे बहुत अच्छा लगता, पहले तो मैं बहुत ज़्यादा करती थी लेकिन अभी कम करने लगी हूँ। देखिए जल्दी जल्दी सफाई से मैंने अपनी फ़्रॉक को बना लिया। पाँच से दस मिनट में ये भी बन गई। अभी बाहर देती तो काफ़ी टाइम लग जाता और पैसा भी लगता और वक्त भी बहुत लग जाता है, दो तीन दिन में टेलर देते। फिर मैंने बचे हुए कपड़े को लेकर उसको देखिए डबल फोल्ड करके एक सिलाई मार दी। ये पूरी सिलाई मार दी। अब ये इसको डबल कर लिया ताकि मुँह खुले। अब इसको पलट दिया।
ये देखिए पलट के सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद आप लास्टिक को नाप लीजिए, बहुत बड़ी भी नहीं रखना, बहुत छोटी। देखिए लास्टिक को पिन में लगा के उसमें ये देखिए लास्टिक को अंदर पूरे डाल देंगे। डाल के फिर दोनों सिरे को लास्टिक के पकड़ के गीठा लगा देंगे। देखिए अच्छे से गीठा लगा दिए, ये देखिए गीठा लग गया। अब जो दोनों मुंह दिख रहा है सिलाई, उसको सुई से सिलाई कर देंगे और हमारी बेहतरीन सी मैचिंग स्क्रंची बन के तैयार है। देखिए कितनी जल्दी बन गई। अभी मार्केट से आप जाइए लेने तो अभी ये पचास साठ रुपए की आपको मिल जाएगी और मार्केट वाली फट से खुल भी जाती है, क्योंकि वो लोग इतनी अच्छी सिलाई और बखिया कुछ भी नहीं करते हैं। देखिए कितनी अच्छी और फटाफट बन के रेडी हो गई, मैचिंग की हो गई और अपने हाथ से किया हुआ काम पे इत्मीनान भी है। देखिए मैंने इसको हाथों में भी पहन कर आपको दिखा दिया। मैं बहुत सारी बना चुकी हूँ। जब भी मैं अपना कुछ कोई भी कुर्ती कभी लेंथ कम करती हूँ तो उसकी स्क्रंची ही बना लेती हूँ। देखिए ये भी रेडी हो गई। अब ये सब काम करके काफ़ी लेट हो गया, मैं लेट गई थोड़ी देर। थोड़ी देर मैंने सोचा मैं आराम कर लूँ, फिर नीचे जाऊँ खाना खाने। तब तक हस्बैंड आ गए और फिर मैं नीचे आ गई। नीचे आ गई, खाने वाने से फारिग हुई। खाने से फारिग होके एक घंटा मैं लेट गई। एक घंटा लेटी थी, इतनी जल्दी आजकल शाम हो जाती है कि वक्त का कुछ पता ही नहीं चलता है कि कब दोपहर हो गई, कब शाम हो गई। फिर मैंने शाम में सोचा आज मैं आप लोगों को हलवे की रेसिपी बताती हूँ। आज बहुत दिल हो रहा था कि मैं कुछ मीठा खाऊं। मैंने दो स्पून देसी घी डालकर सारे ड्राई फ्रूट को उसमें डाल के जल फ्राई कर लिया। हल्का सा ही फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा नहीं फ्राई करना है वरना ड्राई फ्रूट जल जाएंगे। इतने हल्के होते हैं कि बहुत जल्दी जलने लगते हैं। दो मिनट चलाकर ड्राई फ्रूट को मैंने निकाल लिया। फिर सेम पैन में दो स्पून घी डालकर एक कप सूजी को डाल दिया और सूजी को खूब भूनेंगे। इतनी अच्छी भुनाई करेंगे सूजी की, सूजी बिल्कुल सूंधी हो जाए और कलर भी चेंज हो जाए। देखिए भुनते भुनते कलर बिल्कुल चेंज हो गया। अरे लेकिन लगी है बहुत मेहनत मुझे भूनने में। ये देखिए कलर बिल्कुल जब चेंज हो गया तो मैं एक कप बड़ा भर के उसमें दूध का ऐड कर दिया मैंने। दूध का ऐड करके खूब उसको अच्छे से मिक्स किया। जैसे ही दूध डालेंगे सूजी फ़ौरन से देखिए फूलने लगेगी। उसके बाद मैंने चीनी डाल दिया। चीनी अपने टेस्ट के मुताबिक ही आप डालिए। कुछ लोग हल्का खाते हैं, कुछ लोग थोड़ा सा ज़्यादा मीठा खाते हैं। फिर आधा कप दूध और डाल दिया ताकि खूब अच्छे से चीनी गल जाए और सूजी अच्छे से फूल जाए। जब भून लिया तो देखा ड्राई फ्रूट को, फ्राई किए हुए ड्राई फ्रूट को भी डाल दिया। डालकर खूब अच्छे से मिक्स करेंगे, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। और फिर मैंने थोड़ा सा केसर भी डाल दिया। वैसे ये ऑप्शनल है, आपका नहीं मन हो तो मत डालिए, मैंने डाल दिया थोड़ा केसर से अच्छा सा कलर हो जाता है। और दो स्पून और घी डाला। डालकर पाँच मिनट तक इसको तेज़ आंच पर भुनेंगे। तेज़ आंच पर भुनते ही देखिए कढ़ाई, हलवा पूरा कढ़ाई छोड़ दिया, यानी कि हलवा रेडी है। फिर मैंने उसको प्लेट में निकाल लिया और खूब इंजॉय किया, हलवा खाया। अभी हलवा खा कर ये सब फ्री हुए तो देखें सूरज बिल्कुल ढलने लगा, शाम होने लगी। तो अब शाम की फ़िक्र हो गई कि अब शाम में क्या बनेगा, क्या बनाना है। रोज़ की तो यही टेंशन होती है हम हाउस वाइफ को कि खाने में क्या बनेगा। तो मैंने सोचा आज मैं मटन दो प्याज़ा बना लेती हूँ। तो मैंने मटन दो प्याज़ा बनाया और बहुत झटपट बना और बहुत ही टेस्टी बना। आप लोग मेरे दूसरे चैनल पर जाकर ज़रूर रेसिपी को देखिएगा और मुझे कमेंट करिएगा। फिर मैंने अपना खाना निकाला। खाना अपने लिए निकाल के मैं खाना थोड़ा जल्दी खा लेती हूँ। खाना निकाल के मैंने खाना खाया। फिर बहुत सारे काम थे उसको भी निपटाया, सुबह का जो भी करना है सब करके काफ़ी देर हो गई, मैं सोने आ गई। आप लोगों को आइए मेरा छोटा सा और मेरे सिलाई का व्लॉग कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। फिर मिलूँगी मैं कोई बहुत ही अच्छे और मज़ेदार से डेली रूटीन के व्लॉग के साथ। और आपने मेरा उपटन वाला व्लॉग देखा कि नहीं, कमेंट करिएगा वो भी। अल्लाह हाफिज़।